हेलो बच्चों, चलिए आज फिर चलते हैं आपके साथ ट्रिग्नोमेट्री की दुनिया में। देखिए हमारे पास दो क्वेश्चन लिखा हुआ है पहले से, cos square 45 degree minus sine square 45, uh, 15 degree equals to three by two, sine square n plus one into a sine square n a equals to sine two n plus one into a into sine A. ठीक है, तो इस पर बेस्ड हमारे पास फार्मूला है cos square A minus sine square B is always equals to cos A plus B into cos A minus B. Same इसी तरह sine square A minus sine square B जो आता है ये हो जाएगा sine A plus B into sine A minus B. अब थोड़ा अपना दिमाग बैठाइए, एक कॉस साइन में एक साइन साइन में है। क्वेश्चन में आपको ट्विस्ट देने के लिए क्या दे देगा, दोनों कॉस में दे देगा, cos square A minus cos square B. तो आपके पास इसका कोई फॉर्मूला है नहीं, तो इसको कन्वर्ट करने के क्या लिखेंगे, one minus sine square A minus one minus sine square B. अब देखिए जब ब्रैकेट ऑफ करेंगे तो क्या मिल जाएगा हम लोग को, वन से वन कट गया, sine square B minus sine square A. देखिए आगे फॉर्मूला हमारे पास सेट हो गया। तो जब भी हम लोग को कोई क्वेश्चन में डिस्टर्बेंस देगा तो हम लोग को कुछ ना कुछ ऐसा देगा जिससे हम दूसरे वाले फॉर्मूले में पहुंच सके। तो देखिए ये पहले फॉर्मूले में बेस्ड है, पहले फॉर्मूले को अप्लाई करें तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, cos 45 plus 15 degree into cos 45 minus 15 degree, cos 60 degree into cos 30 degree. Cos 60 degree की value one by two, cos 30 degree की value root three by two. Answer क्या आ जाएगा, रूट थ्री बाई फोर, जो कि मेरा राइट हैंड साइड है। देखिए फॉर्मूला आपको लर्न है, देखिए कितना इजीली सॉल्व कर सकते हैं आप। तो कुल मिला के ट्रिग्नोमेट्री में आपको फार्मूला का ही खेल है, फार्मूला जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप याद कर लीजिए, इजीली सॉल्व होता जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर अब आते हैं। Question number two formula number two पे सेट है। इस पूरे को दिमाग में आप ए सपोज कर लीजिए, इस पूरे को दिमाग में आप क्या सपोज कर लीजिए, बी सपोज कर लीजिए। तो फार्मूले के हिसाब से क्या होगा, sine A plus B into sine A minus B, bracket off कर लीजिए, क्या बन जाएगा, N A plus A plus N A sine N A plus A minus N A. देखिए एन ए एन ए कट गया यहाँ पर, N A N A add हो गया, कितना हो जाएगा यहाँ पर टू ए, तो two N plus one into A into sine A. देखो कि मेरा क्या है, राइट हैंड साइड है, देखिए आगे वेरीफाई हो गया। तो आपको पता चल गया बस ये फार्मूला दो और आपके पास है, कलेक्शन अपने फार्मूले में ये दो और फार्मूला कर लीजिएगा, और ट्विस्ट के साथ कैसे क्वेश्चन चेंज होगा वो भी आपको मैंने बता दिया। चलिए अब आज हम लोग का जो मेन टॉपिक है, हम लोग को sine 18 degree, cos 18 degree, sine 36, cos 36, sine 22.5, इनकी वैल्यू निकालनी सीखनी है, फिर कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं।
चलिए आते हैं हम लोग साइन 18 डिग्री की वैल्यू पर, ठीक है। अब 18 डिग्री के नियरेस्ट कौन सा ऐसा वैल्यू है जिसकी वैल्यू हमको पता है, तो आप बताएंगे भाई हमको पता है इसके नियरेस्ट जो है, जो इसका मल्टीपल भी हो वो है 90। तो अगर हम लोग ए की वैल्यू 18 डिग्री ले लें तो 5 ए मेरा हो जाएगा कितना, 90 डिग्री। रीज़न आपको बता दिया कि इसके नियरेस्ट वैल्यू वो जहां पर हमको पता है। अब इसको हम लोग तोड़ सकते हैं two A plus three A में, क्योंकि टू ए और थ्री ए का ही वैल्यू हम लोग को पता है, फॉर्मूले में टू ए और थ्री ए का ही आंसर हमको आता है, ठीक है। अब टू ए को एक साइड रहने देंगे और थ्री ए को हम लोग अदर साइड भेज देंगे, ठीक है। टू ए को एक साइड रहने दिया और थ्री ए को अदर साइड भेज दिया। अब इसके साथ क्या चाहिए हम लोग को, 18 डिग्री के साथ साइन चाहिए, तो दोनों साइड ऑपरेट करेंगे साइन, ऑपरेटिंग साइन, तो क्या बन जाएगा ये sine two A equals to sine 90 degree minus three A, sine 90 minus three A, तो ये क्या बन जाएगा two sine A cos A, ये क्या बन जाएगा cos three A. Cos three A का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, four cos cube A minus three cos A, यही यूज कर देना है। अब दोनों साइड से हमारा क्या कट जाएगा, देखिए दोनों साइड से हम लोग का कॉस की वैल्यू कट जाएगी, तो हमारे पास बचेगा क्या two sine A equals to four cos squared A minus three. अब इस इक्वेशन को हमको सॉल्व करके देना है, हम लोग को जो साइन ए की वैल्यू आएगी वही साइन एटी डिग्री की वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ कॉस स्क्वायर्ड ए है तो इसको हम लोग साइन ए बदलेंगे, क्या लिखेंगे four one minus sine squared A minus three equals to two sine A, bracket off करके उधर भेजते हैं हम लोग, तो क्या बन जाएगा four sine squared A my plus two sine A, four minus one minus three, four minus three minus one plus one बचेगा तो उधर जाएगा तो minus one equals to zero. अब ये सीधाचार मेथड से हम लोग साइन ए की वैल्यू निकाल देंगे, sine A equals to minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A, sine A equals to minus two plus minus under root twenty upon eight, common लेके टू काट दें तो ऊपर हो जाएगा minus minus one plus minus root five by four, minus two plus minus two root five by eight लिख सकते हैं इसको, कॉमन लेकर काट दिया गया। अब हमारे पास दो ऑप्शन आया, एक आया minus one plus root five by four, एक आया minus one minus root five by four, दो ऑप्शन है। ये ऑप्शन हो नहीं सकता, क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि ए मेरा क्या है 18 डिग्री, 18 डिग्री मेरा किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव होता है, तो इसका मतलब निगेटिव वैल्यू नहीं हो सकती। तो साइन 18 डिग्री की वैल्यू हमको पता चल गई कितनी हो गई, sine 18 degree will be Root five minus one by four. ये वैल्यू आपको लर्न करनी पड़ेगी, साइन एटीन डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, विथ रीजन आपको पता चल गया। चलिए क्या करना है फिर से तरीका सीख लेते हैं। ए इक्वल्स टू एटीन डिग्री हमने ले लिया है। अब हम लोग को वो एंगल पता करना है जिसका नियरेस्ट हम लोग को इसका आंसर पता हो, तो हम लोग को 90 डिग्री की वैल्यू पता है, तो हमने दोनों तरफ फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, five A equals to ninety degree. Five को हमने टू ए और थ्री ए में ब्रेक किया। अब आपके पास क्वेश्चन उठेगा क्यों टू और थ्री में ब्रेक किया, क्योंकि साइन टू ए और साइन थ्री ए दोनों का फॉर्मूला हमको पता है। हमने थ्री ए को उधर साइड भेज दिया, टू ए को इस साइड रहने दिया, साइन ऑपरेट किया क्योंकि हमको साइन चाहिए था, सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया, आंसर पे हमने पहुंच गया। ठीक है, निगेटिव वैल्यू कंसिडर क्यों नहीं किया गया, क्योंकि साइन 18 डिग्री था, साइन 18 डिग्री किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में बच्चा पार्टी, इसलिए क्या होता है वहां पर सारे पॉजिटिव। चलिए ठाकुर अब अगले पे चलते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा अगला। चलिए अब आते हैं हम लोग अगले पर, कॉस 18 डिग्री कैसे पता चलेगा हम लोग को, since sine square 18 degree plus cos square 18 degree equals to one, तो यहाँ से अगर आप कॉस स्क्वायर 18 डिग्री की वैल्यू निकालनी चाहिए तो one minus sine square 18 degree, sine square 18 degree की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं root five minus one by four का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखिए, cos square 18 degree equals to one minus five plus one minus two root five upon sixteen, whole square expand किया गया, A square plus B square minus two A B. LCM लेने आपको आता है sixteen minus six plus two root five by sixteen, तो हो जाएगा ten plus two root five by sixteen. ये क्या हो जाएगा cos square eighteen degree, square root लेंगे जब हम लोग कॉस की तो वैल्यू निकल आएगी कितनी, under root ten plus two root five upon four. ये देखिए आगे कॉस स्क्वायर एटीन डिग्री की वैल्यू। अब कॉस एटीन और साइन एटीन की वैल्यू निकल गई तो हम लोग थर्टी सिक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं फटाक से। चलिए अगले पर आते हैं। अगला हम लोग को निकालना है कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू। कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू अगर हम लोग निकालना चाहें तो ये हो जाएगा two cos square eighteen degree minus one या one minus two sine square eighteen degree. दोनों में से जो अच्छा लगे आप लगा सकते हैं, जो आपको पसंद आए। तो अगर हमसे आप पूछेंगे तो हम ये यूज़ करेंगे, तो हम ये यूज़ करेंगे तो क्या मिलेगा, one minus two root five minus one by four का क्या होल स्क्वायर। एक्सपेंड करने आता आपको one minus two five plus one minus two root five by sixteen, two से एट टाइम्स कट जाएगा ये। ठीक है, किसी को जो भी समझने में परेशानी होगी पूछ लीजिएगा भाई बच्चा पार्टी, जो भी चीज़ें आपको क्लियर ना हो रही दिमाग में।
चलिए अब इसको एलसीएम लेकर अगर हम लोग सॉल्व करना चाहें तो देखिए कितना आएगा, eight minus six minus two root five by eight, क्या बचेगा two minus two root five by eight, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, टू कॉमन लेके काट दे तो क्या बचेगा root five plus one by four, ये क्या हो गया कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, sine eighteen degree root five minus one by four और cos thirty six degree root five plus one by four. देखिएगा ध्यान से, एक दूसरे में क्या हो रहा है, प्लस माइनस का खाली डिफरेंस है, ध्यान से समझे रहिएगा इसको। चलिए अब आते हैं साइन थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू पर। Sine thirty six degree, sine thirty six degree की वैल्यू निकालेंगे, क्या लिखेंगे हम लोग भाई, one minus cos square thirty six degree sine square thirty six degree. तो कॉस थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू निकाल दिया root five plus one by four, इसका क्या हो जाएगा whole square, one plus sorry minus लगेगा यहाँ बीच में, five plus one plus two root five upon sixteen, LCM लेने सभी लोग को आता ही है, sixteen minus six minus two root five by sixteen, तो क्या हो जाएगा six mine ten minus two root five by sixteen. ये sine square thirty six degree आया, तो साइन थर्टी सिक्स डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अंडर रूट में ten minus two root five by four. थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसी तरह कॉस एटीन डिग्री की वैल्यू जो थी मेरे पास कितनी थी, अंडर रूट में ten plus two root five by four. देखिए दोनों में क्या डिफरेंस है, खाली बीच में प्लस और माइनस का, इससे याद रखिएगा हमेशा ताकि याद होने करने में कहीं गलती ना हो जाए। अब अगर साइन की वैल्यू समझ गए तो टेन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव पर अब आते हैं, tan twenty two point five degree की वैल्यू। अब इसके नियरेस्ट किसके वैल्यू हमको पता है, तो आप बताएंगे फटाक से फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू पता है जो इसका जस्ट डबल है, तो टू ए इक्वल्स टू क्या लिख देंगे हम लोग, फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। ऑपरेटिंग टेन क्या बन जाएगा ये, tan two A equals to tan forty five degree. Tan two A का फॉर्मूला क्या होता है, two tan A, A equals to लिख लीजिएगा twenty two point five, two tan A upon one minus tan squared A, और टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है कितनी, वन। क्रॉस मल्टीप्लाई करने आपको आएगा ही, one minus tan squared A equals to two tan A, इधर उधर स्विच करेंगे क्या मिल जाएगा हम लोग को, tan squared A plus two tan A minus one equals to zero. ये क्या बन गया हमारे पास, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। क्या बन गया ये हमारे पास, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको सॉल्व करने आपको आएगा by Sridharacharya method, tan A minus two plus minus under root B square minus four A C upon two A, Minus two plus minus under root eight by two minus two plus minus two root two by two, two common लेकर काट दें तो minus one plus minus root two, ये टेन ए आ गया। फिर दो ऑप्शन मेरे पास आया, minus one minus root two minus one plus root two, ये आंसर नहीं होगा, आंसर ये होगा। रीज़न आपको पता है क्योंकि ए मैंने क्या सपोज किया ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, जो कि किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फर्स्ट में। फर्स्ट में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव होता है, यानी कि tan twenty two point five degree की वैल्यू हम लोग को निकल कर आ गई कितनी, root two minus one, root two minus one. ये इतनी वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए। ये जो वैल्यू आपका निकाल के दिखाया गया, इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस भी आते हैं, उसको भी प्रैक्टिस किया जाएगा हम लोग। चलिए अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज के हम लोग जो हम लोग कंपाउंड और मल्टीपल एंगल पढ़ रहे थे उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन ट्राई करते हैं। हम लोग को दिया है अगर टेन एक्स बाई टू की वैल्यू एम बाई एन है, if tan x by two equals to m by n, हम लोग को प्रूव करना है, prove that m sine x plus n cos x is equals to n. ठीक है, टेन एक्स बाई टू की वैल्यू दी हुई है। अब देखिए साइन और कॉस दोनों की फॉर्मूला हम लोग को टेन के फॉर्म में पता है, क्या होता है, two tan x by two upon one plus tan squared x by two plus n one minus tan squared x by two upon one plus tan squared x by two. ये लेफ्ट हैंड साइड मैंने उठा लिया इसका। अब टेन एक्स बाई टू की वैल्यू कितनी दी हुई है हम लोग को, एम बाई एन दी हुई है, तो टू एम तो है ही है, m by n upon one plus m square by n square plus n one minus m square by n square upon one plus m square by n square. देखिएगा बच्चा पार्टी, कोई स्टेप समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत आराम से देखिए ध्यान से, सारी वैल्यूज भरी गई हैं आपस में। देखिए ध्यान से, एलसीएम लेने सभी लोग को आता है, टू एम स्क्वायर, यहाँ देखिए अपॉन एन आएगा, यहाँ से जब एलसीएम लेंगे आप क्या मिलेगा हमको, m square plus n square upon n square. Same यहाँ पे जब एलसीएम लेंगे तो आपको क्या मिलेगा, n n square minus m square upon n square upon n square plus m square upon n square. N square n square cut गया, यहाँ से एन एन कट गया, सबको आपस में ऊपर नीचे स्विच कर दीजिए जो जहाँ पर जाएगा, तो यहाँ बचेगा two m square n upon m square plus n square. यहाँ देखिए क्या बचेगा, plus n n square minus m square upon m square plus n square. Base same है, आपस में ऊपर वाले क्या हो जाएंगे, आपस में ऐड हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा two m square n plus n cube minus m square n upon m square plus n square. ये देखिए दोनों सेम है, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे आपस में, क्या बचेगा m square n plus n cube upon m square plus n square. ऊपर से एन कॉमन लेंगे क्या बचेगा हम लोग को, m square plus n square upon m square plus N square. देखिए दोनों भाई लोग कट गए हमारे, आंसर क्या आ गया, एन आ गया। देखिए जो कि मेरा राइट हैंड साइड था। देखिए बहुत ध्यान से करना, कुछ करना नहीं हम लोग खास है, बस अपने दिमाग में हम लोग को कॉन्फिडेंस रखना है कि हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और फार्मूला हमारे दिमाग में बैठे होना चाहिए। जो भी क्वेश्चन करे उसका फार्मूला हमारे दिमाग में रहना चाहिए, फार्मूले के बिना क्वेश्चन होने वाला नहीं है। देखिए बहुत ध्यान से कुछ था नहीं, साइन एक्स और कॉस एक्स का टेन के फॉर्म में फार्मूला हमने रख दिया है और टेन एक्स बाई टू की वैल्यू उसमें इंसर्ट कर दी है। बाकी तो सिंप्लीफिकेशन है जो आप लोग टेंथ में पढ़ के पूरा आ चुके हैं, अलजेब्रिक सिंप्लीफिकेशन। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमसे अराइज किया है, हमसे किया है cos cube A plus cos cube A plus pi by three plus cos cube A minus pi by three equals to three by two. ये हम लोग को करना है वेरीफाई, ठीक है। सॉरी थोड़ा सा क्वेश्चन गलत हो गया भाई, क्यूब नहीं था स्क्वायर था सब में। Cos squared A plus cos squared A plus pi by three plus cos squared A minus pi by three is equals to three by two. ये हम लोग को वेरीफाई करना है, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिए, कुछ है नहीं क्वेश्चन में, बहुत ध्यान से समझते हैं हम लोग। देखिए कॉस स्क्वायर्ड ए का कोई फॉर्मूला तो हमारे पास है नहीं, हम लोग लेकिन एक पढ़े हैं फॉर्मूला जो मैंने आपको कहा था, ऐसे फॉर्मूला लर्न कर लीजिएगा। कॉस स्क्वायर्ड ए का वैल्यू मैंने कहा था क्या, one plus cos two A by two, A होगा तो जस्ट उसका डबल, तो पहला आ जाएगा one plus cos two A by two, दूसरा हो जाएगा मेरा कितना, one plus cos two A plus pi by three by two, one plus cos two A minus pi by three by two. देखिए ये समझने में कोई परेशानी होना नहीं चाहिए आप लोग को, किसी भी स्टेप में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए टू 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 एलसीएम सबका सेम है, three one plus one plus three, तीन बार वन है तो थ्री हो जाएगा, तो one by two three plus cos two A plus cos, ये देखिए क्या बनेगा, two A plus two pi by three plus cos two A plus two pi by three. ध्यान दीजिएगा, ये इतना क्वेश्चन बन के चला आया मेरा आंसर। देखिए थ्री बाई टू आ चुका है, यानी कि ये पूरा सम कितना आना चाहिए मेरा, जीरो आना चाहिए, तभी ये भाई थ्री बाई टू आएगा आंसर। रिजल्ट दिख रहा है आपको, थ्री बाई टू चाहिए बच्चा लोग, तो यानी कि ये ये और ये तीनों का सम क्या आना चाहिए मेरे पास, जीरो आना चाहिए। तो इसमें इन दोनों में देखिएगा क्या लगाएंगे, cos C plus cos D का फॉर्मूला। तो cos C plus cos D का फॉर्मूला आप लोग को याद होगा, क्या था, two cos C plus D by two, तो two A plus two pi by three plus two A minus two pi by three by two into cos C minus D by two, two A plus two pi by three minus two A plus two pi by three by two. देखिए टू से से टू ए कट गया, टू पाई बाई थ्री से टू पाई बाई थ्री कट गया। देखिए क्या बच गया मेरे पास, one by two three cos two A plus two cos two A into cos four pi by three by two आएगा तो टू पाई बाई थ्री बचेगा। Cos two pi by three इसकी वैल्यू आप लोग को पता कितनी होती है, minus one by two, insert कर देते हैं माइनस वन बाई टू, तो देखिए क्या बन जाएगा क्वेश्चन मेरा, one by two three plus cos two A plus two into minus one by two cos two A. देखिए one by two one by two cut गया। अब देखिए जो रिमेनिंग बचा हमारे पास क्या बचा, one by two cos two A minus cos two A plus three, cos two A cos two A cut गया, answer will be three by B two, जो कि मेरा क्या है, राइट हैंड साइड है। तो बस आपको एक फॉर्मूला ये लर्न रखना है और cos C plus cos D हम लोग पिछले लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं, उसमें से रखना है, ठीक है। Cos square A cos square A plus pi by three cos square A minus pi by three, इसको सॉल्व करने का ये प्रोसीजर हो गया हमारे पास। बहुत ध्यान से देखिएगा सोल्यूशन को, किसी स्टेप में कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए आपको, क्योंकि क्वेश्चन बहुत स्टेप वाइज मैंने करके आपको दिखाया है, ठीक है। तो इस वीडियो को हम लोग आज यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसके कुछ क्वेश्चन और प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मल्टीपल एंगल्स का हमारा, तो इसको हम लोग और प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चन एक वीडियो और आपको मिलेगा जिस इसी पे बेस्ड, जिसमें मल्टीपल एंगल के क्वेश्चंस होंगे, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे, सारे बुक के मिक्स रहते हैं questions, R D Sharma, M L Agarwal, N C R T, N C R T exemplar, सारे बुक के क्वेश्चंस मिक्स आपको करके कराए जाते हैं, ताकि आपको सारे बुक के टफ क्वेश्चन का सोल्यूशन आपके पास रहे। इसके बाद थोड़ा सा ये टॉपिक लंबा खींच रहा है हम लोग का, तो ये एक वीडियो और लगेगा जिसमें हम लोग का ये खत्म हो जाएगा कंपाउंड मल्टीपल एंगल। इसके बाद हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस में चलेंगे, जो हम लोग का ट्रिग्नोमेट्री का एक और टॉपिक है। तो ट्रिग्नोमेट्री हमारा लगभग मान के चलिए पाँच से छः लेक्चर और लगेगा, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री हमारा एंड हो जाएगा, ठीक है। दो हफ्ते में ट्रिग्नोमेट्री हमारा एंड हो जाएगा पूरा, प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल और सारे लेकर। तब तक गवर्नमेंट के गाइडलाइन को फॉलो करिए, घर पर रहिए और सेफ रहिए।